हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Star Kitchen में। और आज हम लेकर के आए हैं पानी पूरी की बहुत ही tasty yummy recipe. Pani puri, puchka, gol gappe, जो भी आप बोलते हो, बिल्कुल परफेक्ट किस तरीके से आप बनाएँ गोलगप्पे और पानी। तो आज हम वही लेकर के आए हैं, एकदम क्रिस्पी टेस्टी। तो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, बहुत ही टेस्टी बनेगी आज की पानी पूरी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो हमने ये मटर ले ली है, जिसको हमने तीन से चार घंटे पहले भिगो कर रख दिया था, जो अच्छे तरीके से फूल चुकी है। देखिए, तो इसको रखेंगे हम उबलने के लिए सबसे पहले, क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा उबलने के लिए। तो इसको हम रख देंगे उबलने के लिए, साथ में आलू भी रखेंगे, चने भी रखेंगे। तो बस उसको हमने उबलने के लिए रख दिया है मटर को। अब लेंगे एक कटोरी सूजी। तो हमने एक कटोरी सूजी ली है, हम पूरियाँ बनाएंगे। सबसे पहले इसका डो लगा लेंगे। तो एक कटोरी हमने, जिस कटोरी से हमने सूजी ली है, देखिए मोटी वाली सूजी है, जिसके हम मतलब इस्तेमाल करते हैं और जिसका हलवा वगैरह बनाते हैं, बस वही है, क्योंकि बारीक नहीं है, थोड़ी सी मोटी है, तो उसको लिया है। और इसमें डालेंगे लगभग दो चम्मच के करीब मैदा। तो हमने मैदा ली है, मैदा की जगह आप आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे क्या होगा, बहुत ही टेस्टी बनेंगी, बहुत ही बढ़िया। तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और लगभग आधी कटोरी से भी कम हमने गर्म पानी लिया है। तो हम गर्म पानी से जो है डो लगाएंगे, क्योंकि सूजी क्या होती है, फूलती है। इससे हमें क्या होगा कि बढ़िया सॉफ्ट भी बनेंगे और फूले फूले बिल्कुल पानी पूरी हमारी बनेगी। तो बस हमने इसका डो लगा लिया है और थोड़ा थोड़ा पानी करके ही डालें, जिससे जितनी ज़रूरत हो उतना। और थोड़ा सा सॉफ्ट डो लगाना है, क्योंकि सूजी जो है पानी पीती है और फूलेगी तो टाइट हो जाएगी। तो बस हमने देखिए एकदम सॉफ्ट लगाया है, देखिए आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट डो है। तो बस इस तरीके से हमें लगा के इसको रखना है रेस्ट के लिए कम से कम 10 मिनट के लिए। तो इसको हम कवर करके छोड़ देंगे, क्योंकि ये अभी बहुत सॉफ्ट है और देखना बाद में बहुत ही टाइट हो जाएगा डो। तो बस इसको हमने छोड़ दिया है और तब तक हम बनाएंगे पानी, जो पानी पूरी का पानी है उसको बनाएंगे। तो इसके लिए लिया है हमने लगभग तीन से बड़ा चम्मच जीरा और लौंग। कुछ हमने लौंग ली है क्योंकि एकदम स्पाइसी आज हमारा पानी बनेगा। तो बस उसी के लिए थोड़ा सा हमने काली मिर्च इस्तेमाल करेंगे। इससे क्या होगा, पानी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो हम जीरे को भून लेंगे और इसका हमें पाउडर बना लेना है। जीरे का भून के इसको पीस लेना है, काली मिर्च को और जीरे को। काली मिर्च से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो बस इसको हमने भून लिया है और इसको बना लेंगे हम पाउडर। और देखिए इधर हमारी मटर भी बढ़िया से देखिए उबल चुकी है। तो हमने एकदम बढ़िया मैश कर ली है इसको, खड़ी नहीं है, एकदम बढ़िया देखिए अच्छी तरीके से उबल चुकी है। थोड़ा सा पानी भी है इसमें, तो हमें इसी तरीके की बनानी है मटर को। इसमें कुछ मसाले ऐड कर देंगे। तो हमने नमक पहले ही ऐड कर दिया था। तो इसमें लाल मिर्ची पाउडर और गरम मसाला पाउडर और धनिया पाउडर, लगभग दो चम्मच धनिया पाउडर लिया है। बस थोड़े से मसाले ऐड करे हैं और बढ़िया से मिक्स कर देंगे। इससे क्या होगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा मटर का।
तो बस इसको हम पका रहे हैं अभी, हमने गैस का जो है बंद नहीं की है। तो बस अब हम इसका बंद बंद करेंगे गैस को और देखिए एकदम बढ़िया सी हमारी जो है मटर बन के रेडी हो चुकी है। आप चाहें तो इसमें कलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हमने कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। और देखिए हमारे चने भी उबल चुके हैं तो हमने वाइट चने और काले चने दोनों लिए हैं और आलू भी उबाल के रेडी हो चुके हैं। तो हमारा बिल्कुल मसाला जो है स्टफिंग भरने के लिए पानी पूरी में एकदम रेडी हो चुका है। देखिए चने भी अच्छे तरीके से उबल चुके हैं। देखिए एकदम परफेक्ट हमारा ये भी रेडी हो चुके हैं। तो अब बनाएँगे हम पानी। तो पानी के लिए लगभग हमने पाँच से सात हरी मिर्ची ली है। हरी मिर्ची जो है थोड़ी सी कम तीखी है तो लगभग हमने ये थोड़ी सी ज़्यादा मिर्ची ले ली है। अगर आपकी जो मिर्ची है ज़्यादा तीखी है तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको किस तरीके से पानी चाहिए। एकदम चटपटा तीखा बनाने वाले हैं हम पानी तो हमने थोड़ी सी मिर्ची ज़्यादा रखी है और ले लिया है हरा धनिया। हरा धनिया हमें बहुत सारा लेना है इसमें। हरा धनिया एकदम हरा हरा पानी बनाने वाले हैं तो हरा धनिया भी हम बहुत सारा लेंगे और लगभग दो टुकड़े हमने अदरक के लिए हैं। और इसमें हमने लहसुन की जगह थोड़ी सी जो लहसुन लीव्स होती हैं उनकी पत्तियाँ उनको ऐड किया था। और लगभग आधा यानी कि धना जितना है उतना आधा लगभग हमने पुदीना लिया है। पुदीना आधा ही लेना है, ज़्यादा नहीं करना है। और डबल उसकी धनिया करना है। तो देखिए सारी चीज़ें हमारी हो चुकी हैं तो इसको हम बढ़िया पानी डाल के बारीक पीस लेंगे। इसको हमें बारीक पीस लेना है, पानी डाल के पीसना है, क्योंकि इस पानी पूरी में हमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो इसमें हम पहले ही पानी ऐड कर देंगे। और देखिए बढ़िया से पिस चुका है हमारा सारी चीज़ें तो अब इसको हम छान लेंगे। इसमें जो भी मोटा मोटा होगा, जो नहीं पिसा होगा वो निकल आएगा। तो बस इसको हम छन्नी से बढ़िया से पहले छान लेंगे। और जो छना हुआ निकलेगा वो भी हम इस्तेमाल करेंगे क्योंकि बहुत बढ़िया है तो हम इसको इस्तेमाल कर लेंगे। और देखिए हमारा बहुत सारा निकला है इसमें, छानने के बाद मोटा काफ़ी रह गया है जो पिसा नहीं है। इसको दबा के बढ़िया से हम इस तरीके से कर लेंगे और ये जो ऊपर का भाग है, जो चटनी हमारी बची है, उसको हम निकाल लेंगे, क्योंकि ये भी हमारे काम आएगी, बाद में हम इसका इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए हमने पानी को छान लिया है, अब लिए हमने लगभग तीन नींबू। अब नींबू की जगह इमली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो हम नींबू का ही पानी बनाएँगे। तो हमने लगभग तीन बड़े नींबू लिए हैं तो इनका हम जो जूस इस्तेमाल करेंगे तो बस इसको हमने जूस निकाल लिया है। और थोड़ा सा हम और पानी ऐड करेंगे, जो हमने मिक्सी जार था उसी से थोड़ा सा और पानी ऐड कर दिया है इसी में।
जितना हमें पानी बनाना था उतना पानी हमने ले लिया है और इसमें डाल दिए हैं कुछ हमने नींबू के टुकड़े काट के, क्योंकि सर्दी का मौसम है तो हम आइस क्यूब नहीं डालेंगे इसमें तो हमने थोड़े से नींबू के टुकड़े डाल दिए हैं और इसमें पिसा हुआ जीरा डाल दिया है। जीरा और काली मिर्च हमने जो पीस के रेडी कर लिया था और काला नमक इस्तेमाल किया है। इसमें काला नमक ही इस्तेमाल करें, इससे क्या होगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा पानी का। तो आप इसमें काला ही नमक डालें। अब डालेंगे कुछ मसाले तो लगभग हमने दो से तीन बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डाला है, मिर्ची पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर लिया है। मिर्ची पाउडर क्योंकि हरी ऑलरेडी हमने डाल चुके हैं तो इसमें थोड़ी सी आप अपने हिसाब से डालें, किस तरीके से डालनी है। और ये डाल दिया है हमने जलजीरा मसाला और चुटकी भर हींग डाली है इसमें। हींग क्या होता है, डाइजेशन के लिए अच्छी होती है तो थोड़ी सी हमने हींग ली है। और बढ़िया से सारे मसालों को मिक्स करेंगे, एकदम चटाकेदार बढ़िया rod jaisa pani हमारा देखिए बन के तैयार हो चुका है। तो एकदम बढ़िया आपको अगर इस तरीके से पानी बनाएँगे ना तो टेस्ट इसका भूल नहीं पाएँगे, बहुत ही बढ़िया बनेगा इस तरीके से। तो एक बार इस तरीके से बना करके देखिए देखिए कितना बढ़िया एकदम ग्रीन जैसे लग रहा है, जैसे पानी में कलर मिलाया हो, बिल्कुल भी हमने कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। और देखिए एकदम परफेक्ट हमारा ग्रीन पानी बन के रेडी हो चुका है, एकदम बाज़ार जैसा। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा जो है मसालेदार पानी बन के रेडी हो चुका है। और अगर आपको थोड़ा सा कम ज़्यादा लगे तो आप थोड़े से और मसाले ऐड इसमें कर सकते हैं। तो अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ी सी बूंदी। तो देखिए हमारा एकदम बढ़िया सा पानी रेडी हो चुका है। तो इस तरीके से आप बिल्कुल बाहर जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फटाफट से आपका ये पानी जो है घर पे ही ईजिली बन के तैयार हो जाएगा। इस तरीके से बनाएँगे। और हमने जलजीरा पाउडर अगर आप, आपके पास नहीं है तो इसकी जगह पे आप चाट मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आमचूर पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ईजिली मिल जाता है। और देखिए एकदम रेडी हो चुका है हमारा पानी। तो इसको रखेंगे साइड में और उबले हुए आलू लिए हैं, इनको कर लेंगे मैश, बढ़िया से तोड़ लेंगे। और इसमें डालेंगे जो चटनी हमने निकाली हुई थी, जो पानी बनाया था उसमें निकली थी, तो उसी को हम इसमें आलूओं में ऐड कर देंगे। और डालेंगे थोड़ा सा काला नमक और थोड़े से चने उबले हुए, जो चने रखे हुए थे उनको हम ले लेंगे। तो बस हमने सफ़ेद और काले दोनों चनों को लिया है। तो ये हमारा क्या है, मसाला एकदम रेडी हो जाए, हो जाएगा स्टफिंग के लिए, पानी पूरी में भरने के लिए, पूरी में भरने के लिए। तो देखिए एकदम बढ़िया से हम मिक्स कर देंगे। तो देखिए हमारा जो मसाला बचा हुआ था वो बिल्कुल काम आ चुका है, तो उसको फेंके नहीं, इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए एकदम बढ़िया बन के तैयार हो चुका है। और इधर हमारा पूरी का डो भी एकदम बढ़िया देखिए फूल के रेडी हो चुका है, एकदम टाइट हो चुका है। देखिए हमने कितना सॉफ्ट लगाया था और जब वही फूल के एकदम कम से कम 10 से 12 मिनट हो चुके हैं तो एकदम बढ़िया सा सॉफ्ट हो चुका है। और देखिए हम इसकी तोड़ लेंगे लोइयाँ, जितनी सी हमें पूरी बनानी है उतनी सी हम पूरियों के लिए लोइयाँ बना के पहले से रेडी कर लेंगे, क्योंकि तुरंत हम इनको बनाएंगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा और पहले बना कर रख लेंगे तो बहुत ही फटाफट से बन के तैयार हो जाएंगी पूरियाँ। तो देखिए हमने तीस कम से कम चालीस पैंतालीस लगभग पूरियों बना के लोइयाँ रेडी कर ली हैं और अब इनको हम बेल लेंगे। तो बस इस तरीके से हम बेलते जाएंगे फटाफट से। देखिए बहुत ही आसान है, कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल बढ़िया से डो हमारा एकदम परफेक्ट लगा है। इस तरीके से लगाएंगे तो परफेक्ट ही लगेगा। और देखिए एकदम बढ़िया से पूरियाँ बेल लेंगे और सारी एक साइज़ की ही बनेंगी। इस तरीके से आप लोइयाँ एक साइज़ की बना लीजिए और सारी पूरियाँ सेम ही बनेंगी। तो देखिए एकदम फटाफट से हम सारी पूरियों को बेल लेंगे। बिल्कुल आसान है, बस इसको किसी कपड़े पे ही रखते जाएं, ऐसे ना रखें क्योंकि ये सूख जाएंगी। तो देखिए एकदम परफेक्ट। और देखिए हमें इस तरीके से इतनी मोटी रखनी है, ज़्यादा पतली नहीं करनी है, ना ज़्यादा पतली ज़्यादा ना मोटी। तीन से चार बार आप बेलेंगे और परफेक्ट आपकी बनके तैयार हो जाएगी। देखिए कितनी बढ़िया रेडी हो चुकी है। तो इस तरीके से सारी पूरियों को हम बेल लेंगे। बहुत ही आसान है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इनको बनाने में। आप घर पे ईज़िली बनाइए और बहुत बढ़िया बहुत सारी बना सकते हैं और आसानी से इनको मज़े से खाइए। तो देखिए कितनी बढ़िया हमारी जो है पूरियाँ बनके तैयार हो जाएंगी। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार बार आप बेलेंगे और फटाफट से आपकी जो है पूरियाँ रेडी हो जाएंगी। ज़्यादा मोटी नहीं करनी है, ना ज़्यादा पतली रखनी है, बिल्कुल ठीक रखनी है। और देखिए कितनी बढ़िया हमारी जो है पूरियाँ बनके रेडी हो चुकी हैं। इस तरीके से आप बना लीजिए, फटाफट से आपकी पूरियाँ बन जाएंगी। तो देखिए एकदम फटाफट से आपकी पूरियाँ जो है रेडी हो जाएंगी। इस तरीके से आप बना लीजिए और बस इनको कपड़े पे ही डालते जाएं और इनको करना है कवर, क्योंकि जब तक पूरी सारी पूरियाँ बनाने में टाइम लगेगा तो काफ़ी समय लग जाता है। तो सारी पूरियों को हम ढक कवर करते जाएंगे और इस तरीके से बनाते जाएंगे। तो हमारी सारी पूरियाँ बन चुकी हैं और कढ़ाई को हमने अच्छा तेल गरम कर लिया है। तेल को अच्छा गरम करना है, कम नहीं करना है और एक एक से सारी पूरियाँ हम डालते जाएंगे। देखिए इस तरीके से। और जो पहले बनाई थी पूरियाँ उनको पहले सेकेंगे और जो बाद में बनाई है उनको बाद में सेकेंगे। तो पहले जो हमने बनाई थी उन्हीं पूरियों को हम पहले सेक रहे हैं, जिससे क्या होगा वो बढ़िया सी फूली फूली बनेगी और ज़्यादा टाइम नहीं होगा उन्हें रखे हुए। तो बस इस तरीके से देखिए एकदम सारी फूली फूली ही बनेगी, आप डालते जाइए।
देखिए एकदम सारी ही पूरी फूली हमारी जो है परफेक्ट पूरियाँ बन के देखिए कितनी बढ़िया बनेंगी। इस तरीके से आप बनाएँगे तो एकदम परफेक्ट ही बनेंगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, सारी फूली फूली ही पूरियाँ बन के रेडी होंगी। तो देखिए कितनी बढ़िया पूरियाँ बनी है, सारी ही फूली फूली ही बनेंगी आपकी। तो बस तेल को बिल्कुल लो फ्लेम पर नहीं करना है, हाई फ्लेम पर ही गर्म करें उसको और हाई फ्लेम पर ही इनको सेकना है। और अगर आपने लो फ्लेम किया तो ये एकदम सॉफ्ट हो जाएँगी, इसलिए बिल्कुल लो फ्लेम ना करें, हाई फ्लेम पर ही इनको टिक्कियों को सेकें। और देखिए कि एकदम गोल गप्पे फूले फूले हमारे बनके रेडी हो चुके हैं। तो इनको अच्छे से तरीके से सेक लिया है, इनको निकाल लेंगे। और देखिए हम दोबारा से आपको फिर से बताएँगे एकदम परफेक्ट किस तरीके से आप इनको बना सकते हैं और इस तरीके से सेक सकते हैं। तेल को अच्छा गर्म होना चाहिए बस, और फटाफट से आपकी पूरियाँ एकदम फूली फूली ही बनेंगी। डालते ही एकदम गोलगप्पे देखिए किस तरीके से हमारे फूलते जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, फटाफट से आपके सारे गोलगप्पे फूल जाएँगे। देखिए कितनी बढ़िया हमारी जो है पानी पूरी रेडी हो चुकी हैं। तो मेन क्या होता है, पानी अच्छा बन जाए और ये पूरियाँ एकदम फूली फूली बने तो हमारी पानी पूरियाँ एकदम परफेक्ट बन के सारी चीज़ें तैयार हो जाती हैं। तो देखिए कितनी बढ़िया हमारी पूरियाँ रेडी हो चुकी हैं। तो बस इस तरीके से इनको बढ़िया से पलटते जाएँगे और थोड़ा सा इनको दबाते जाएँगे, ज़्यादा नहीं दबाना है वरना टूट जाएँगे। ये बहुत ही सॉफ्ट हैं और एकदम क्रिस्पी कुरकुरी सी हैं। देखिए कितनी बढ़िया बन के हमारी रेडी हो चुकी हैं। तो बस इसी तरीके से हम सारी पूरियों को सेक लेंगे और हमने जितनी बार भी सेकी हैं उनमें से एक या दो ऐसी ही निकली होंगी जो ना फूली हो, नहीं तो सारी पूरियाँ हमारी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से फूली हैं। देखिए एकदम बढ़िया, जितनी डालते गए सारी पूरी हमारी पूरियाँ गोलगप्पे जो हैं फूलते गए। देखिए कितनी बढ़िया एकदम फूली फूली क्रिस्पी हमारी बनी है। तो बस वीडियो को पूरा वॉच ज़रूर करें, आपको जब पूरा वॉच करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि किस तरीके से आप ये पूरियाँ बना सकते हैं, एकदम फूली फूली गुब्बारे के जैसी। देखिए एकदम बढ़िया से, और इनको अच्छे से सेक लेना है, कम नहीं सेकना है, जितने ज़्यादा अच्छी से सेकेंगे उतनी ही बढ़िया क्रिस्प बनेंगी। देखिए एकदम बढ़िया से हमारी सेक चुकी हैं। तो इस तरीके से आपको सेक लेना है। और ये रही हमारी पानी पूरी, देखिए कितनी सारी फूली फूली बनके तैयार हो चुकी हैं। तो इस तरीके से आप बना लीजिए, एकदम फटाफट से आपकी पूरियाँ बन के रेडी हो जाएँगी। देखिए कितनी बढ़िया बनी है। आपको हम दिखाते हैं एक तोड़ के, एकदम बढ़िया क्रिस्पी, देखिए तुरंत बिल्कुल टूट जाएँगी, एकदम क्रिस्पी बनी है। देखिए कितनी बढ़िया, आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया बनी है।
देखिए कितनी बढ़िया एकदम तोड़ने से तुरंत टूट रही हैं, बिल्कुल इतनी बढ़िया हमारी जो है पानी पूरी बनके तैयार हुई है कि आप यकीन नहीं कर पाएंगे, इतनी बढ़िया पानी पूरी तैयार हुई कि आप इस तरीके से ईज़िली घर पे बना सकते हैं। अपने कुछ ही सामान से आप घर पे आसानी से बना सकते हैं इस तरीके से। तो देखिए हमारा ये रहा पानी, एकदम ग्रीन पानी, कोई नहीं कहेगा कि ये आपने घर पे बनाया, एकदम rod jaisa परफेक्ट हमारा पानी बनके तैयार हो गया है। देखिए कितना बढ़िया पानी। और ये हमने कुछ नमकीन ले ली है बिल्कुल मज़ेदार बनाने के लिए। तो सारी चीज़ें हमारी रेडी हैं, आलू मसाला, चने, सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट हमारी बनी हैं। और बस तो इनका बस खाने पीने बना के बिल्कुल मज़ा लीजिए इस तरीके से आप बना के। और ये हमारी मटर रही, तो बढ़िया परफेक्ट हमारी सारी चीज़ें बन चुकी हैं। इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपका मज़ा दुगना हो जाएगा। सारी चीज़ें बनाइए बढ़िया से फटाफट से खाइए। कितनी बढ़िया हमारी जो है पानी पूरी रेडी हो चुकी हैं। चलिए तो आपको एक दिखाते हैं हम बढ़िया से भर के। देखिए इनको तोड़ना बिल्कुल ज़्यादा नहीं लगा। देखिए कितनी बढ़िया एकदम तुरंत टूट रही हैं, उंगली रखते ही टूट गई। और बस इसमें भरेंगे सारे मसाले बढ़िया से। और ये देखिए हमारे सारे मसाले बढ़िया से भर चुके हैं उसमें। और देखिए पानी अब भरेंगे इसमें पानी और एकदम फटाफट से इस तरीके से आप बना लीजिए पानी। और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच कीजिए। और अगर आपको और भी हमारे कुछ वीडियो देखने हो तो आप हमारे चैनल पर जाइए, बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं जो आपको बढ़िया मज़ेदार वीडियो मिलेंगे। और मिलते हैं अगली रेसिपी में कुछ नया कुछ अलग लेके। तब तक के लिए बाय बाय।